Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूँगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो guys please subscribe my channel. Guys एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस एक टाइमलेस रीडिंग भी है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए भी है, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग भी आपसे मैच ज़रूर करेगी। गाइस ये reading married, unmarried, male, female कोई भी देख सकता है, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं है। स्टार्ट करेंगे गाइस, हम आपकी रीडिंग को देखने की कोशिश करते हैं, आपके पर्सन की करंट एनर्जीज। फोकस कीजिए अपने पर्सन की एनर्जीज पे। ओके, पहला मैसेज जो आपके पर्सन दे रहे हैं वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि मैं जानता हूँ या जानती हूँ तुम्हारे मन में बहुत कुछ है, तो तुम्हारे मन में जो कुछ भी है तुम एज it is मुझे बता दो। मैसेज आ रहा है गाइज आपके पर्सन की तरफ से, वो ये जानना चाहते हैं कि आपके मन में क्या है, ठीक है। वो पूछ रहे हैं आपसे कि आपके मन में क्या है और ये जानना चाहते हैं कि जो भी है एज it is आप उन्हें बता दें, ठीक है। आप उनसे छुपाएं नहीं कि आपके दिल में क्या चल रहा है, आपके मन में क्या चल रहा है, आप क्या you know आपके आ, क्या आप सोच रहे हो, ये आपके पर्सन जानना चाह रहे हैं आपसे। तो वो आपसे ऐसा बोल रहे हैं कि जो भी है तुम्हारे मन में, जैसा भी है, तुम बेझिझक मुझसे कह सकते हो, तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो या कर सकती हो। ऐसा मैसेज पहला आ रहा है।
आपके पर्सन दूसरा मैसेज ये दे रहे हैं तो कि तुम मुझे टेस्ट क्यों कर रहे हो या क्यों कर रही हो, ठीक है। आपके पर्सन आपको मैसेज दे रहे हैं ये कि आप मेरे को टेस्ट कर रहे हो या मुझे टेस्ट करने की कोशिश क्यों कर रहे हो, क्यों कर रही हो, ठीक है। आप मुझे आ, या तो गाइज आपने इस पर्सन को कोई सिचुएशन दे रखी है, ठीक है, ऐसा भी मैसेज मिल रहा है। देखिए आप लोगों की जो भी बातचीत होती है, आपकी बातचीत मुझे नहीं पता है क्या बातचीत होती है, लेकिन यहाँ पर ऐसी एनर्जी लग रही है जैसे आपने अपने पार्टनर को कोई सिचुएशन दे रखी है, तो वो आपको मैसेज दे रहे हैं कि क्यों तुम मेरी मुझे टेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो, क्यों तुम मेरे प्यार पर भरोसा नहीं कर सकते, मुझ पर ट्रस्ट नहीं कर सकते, क्यों तुम्हें ज़रूरी है कि मैं तुम्हें बताऊँ कि आ, मेरे मन में क्या है, या फिर मैं तुम्हें प्रूव करूं, साबित करूं, तो तुम मुझसे साबित क्यों करवाना चाहते हो। ऐसी वाली पर्सन की एनर्जी लग रही है जैसे आपने इस पर्सन से कहा है कि you know जैसे तराजू होती है ना, उसके एक पलड़े पर आपने कुछ रख दिया, वो बोला है दूसरे पलड़े पर कुछ रखो, यानी कि उस चीज को बैलेंस करो। कुछ आप बैलेंस करने को इस पर्सन को बोल रहे हो, ठीक है। आप कुछ ऐसा इस पर्सन को आपने ऐसी कोई शर्त रखी हो सकती है अपनी तरफ से, ठीक है, या फिर आप इस पर्सन को टेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो कि देखते हैं ये किसको चुनते हैं, आपको या किसी और को, या फिर ये आपके लिए ऐसा करते हैं या नहीं। हो सकता है आपने इस पर्सन को ऐसी ऐसी सिचुएशन में डाला है कि तुम मेरे लिए स्टैंड लो या तुम मुझे ऐसा करके दिखाओ तो मैं मानूं कि तुम मुझे चाहते हो या चाहती हो। कुछ ऐसा मैसेज बार बार मिल रहा है डियर कि जैसे आपने इस पर्सन से बोला हो कि तुम मेरे लिए ये करके दिखाओ तो मैं मानूं कि तुम मुझे चाहते हो, तुम मुझे चाहती हो, ठीक है, अदरवाइज तो मुझे पता है कि तुम्हारे मन में मिले कुछ नहीं है। जैसे आपने इस पर्सन का टेस्ट लिया है, ठीक है, तो ये आपसे ऐसा कह रहे हैं कि तुम मुझे टेस्ट करने की कोशिश क्यों कर रही हो या क्यों कर रहे हो। यहाँ पर थ्री नंबर है, हो सकता है आपने थर्ड पार्टी के रिगार्डिंग इस पर्सन को टेस्ट करने की कोशिश की है, ठीक है, कि ये ये पर्सन के मन में थर्ड पार्टी ज्यादा है या आप ज्यादा हो, ठीक है, या फिर किसका पलड़ा भारी है, कुछ ऐसा मैसेज यहाँ पर मिल रहा है। ये पर्सन एक मैसेज और भी दे रहे हैं कि मैंने हमेशा ही तुम्हें प्रोटेक्ट किया है, हमेशा मैंने तुम्हें प्रोटेक्ट किया है, तुम्हें शायद ये चीज़ समझ में नहीं आई कभी कि मैंने तुम्हें प्रोटेक्ट किया है, लेकिन मैंने जब भी जो भी फैसला लिया, जो भी काम किया, कभी तुम्हारा दिल दुखाने के लिए नहीं किया, हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए किया है। ऐसा मैसेज भी आपका पार्टनर दे रहा है यहाँ पे। ये पर्सन ऐसा भी बोल रहे हैं कि तुमने ही तो हमेशा कहा था मुझसे कि तुम्हें मेरे साथ प्रोटेक्शन फील होता है, तुम्हें मेरे साथ कंफर्ट फील होता है, तुम्हें मुझ पर भरोसा है, तो कहाँ गया वो प्रोटेक्शन, कहाँ गया वो कंफर्ट, कहाँ गया वो भरोसा, तुम मेरे ऊपर भरोसा क्यों नहीं करती हो या क्यों नहीं करते हो, ऐसा आपके पर्सन मैसेज दे रहे हैं।
एक मैसेज और ये पर्सन दे रहे हैं आपको कि क्या तुम्हें पूरा भरोसा है कि मैं तुम्हारे साथ कभी कुछ गलत कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ठीक है, मैं जानबूझकर तुम्हारे साथ कभी भी कुछ भी गलत कर सकता हूँ, क्या तुम ऐसा मानते हो, क्या तुम ऐसा भरोसा करते हो। कहीं ना कहीं इस पर्सन की एनर्जी में एक, एक, अ, यू नो हर्ट है ये पर्सन, कुछ ऐसी एनर्जी फील हो रही है जैसे पर्सन हर्ट है, और ये इस चीज से हर्ट है कि आपने कभी इस पर्सन पर भरोसा क्यों नहीं किया, ठीक है। जैसे कोई चिल्ला चिल्ला के यहाँ पर आपसे कहना चाहता हो कि तुमने मुझ पर भरोसा तो कभी किया ही नहीं, ठीक है, तुमने हमेशा मुझ पर शंका की है, शक किया है, ठीक है, चिड़चिड़ापन है इस पर्सन की एनर्जी में डियर। मुझे बड़ी पता नहीं क्यों, अ, वाली <laughs> एनर्जी फील हो रही है, जैसे यू नो कोई चिड़ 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 चिढ़ा कर बोल रहा हो आपसे कि तुमने कभी भरोसा किया मुझ पे, ठीक है, कभी तुम समझे हो मुझे, <laughs> कुछ ऐसा ये पर्सन बोलना चाह रहे हैं आज के दिन में। हमेशा तुमने मुझे परखा है, ठीक है, एक शब्द सुनाई दे रहा है कि तुमने हमेशा मुझे परखा है, तुमने, अ, तुमने हमेशा ना मुझे टेस्ट करने की कोशिश की है, तुमने हमेशा, अ, हमेशा मुझ पर यू नो डाउट किया है, तुमने हमेशा मुझसे प्रूफ मांगे हैं, तुमने हमेशा मुझसे अभी अपना प्यार साबित करने की जिद की है, ठीक है, तुमने कभी मुझे समझा नहीं है। अब देखिए गाइज यहाँ पर जो भी मैसेज आ रहे हैं एज इट इज मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है, तो आप कमेंट सेक्शन में मत भरिएगा कुछ भी, क्योंकि कुछ लोग हैं जो आप कुछ, कुछ भी लिखने लगेंगे कमेंट सेक्शन में कि मैंने ऐसा नहीं किया। देखिए सबके लिए एनर्जी नहीं होती है, ठीक है, ये उन लोगों के लिए एनर्जी निकल कर आई होगी, वो कमेंट सेक्शन में एक्सेप्ट करेंगे कि मैंने ऐसा किया है। जिनके लिए ये एनर्जी नहीं है, जिन्होंने ऐसा कभी नहीं किया अपने पर्सन के साथ, वो थोड़ा सा शांति से सुने इस चीज को, ठीक है, क्योंकि ये एनर्जी आपके लिए नहीं है, तो फिर आप इस एनर्जी को नो बोल सकते हैं, ठीक है। अगर आपके लिए एनर्जी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, क्योंकि एनर्जी आ रही है जैसे कोई किसी के पार्टनर आज के दिन में बहुत ज्यादा मुझे लगता है कि शिकायत की एनर्जी में थे, ठीक है, वो शिकायत कर रहे हैं कि आपने कभी भरोसा नहीं किया, आपने हमेशा जज किया है, आपने हमेशा, अ, जज करने की कोशिश की, आपने हमेशा साबित करवाना चाहा है कि साबित करो, ठीक है, हमेशा साबित करो कि तुम, मैं इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट हूँ तुम्हारे लिए, मैं उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट हूँ तुम्हारे लिए। तो मतलब कोई ये कहना चाहता है कि मैं तो साबित कर करके थक गई या थक गया, ठीक है, ये यहाँ पर आप लोगों को बोलना चाह रहा है आपका पार्टनर, ठीक है। गुस्से में थे गाइस आपके पर्सन, पता है, बहुत ज्यादा।
यहाँ पर एक मैसेज दे रहा है आपका पर्सन कि मैंने हमेशा तुम्हें संभाला है, ठीक है, मैंने कभी तुम्हारे ऊपर किसी चीज को लेकर डाउट क्रिएट नहीं किया, मैंने कभी तुम्हारे तुमसे कभी किसी बात को लेकर सवाल तक नहीं किया, ठीक है। तुमने जब जो जैसा कहा मैंने एज इट इज उस चीज को सुन लिया, मैंने कभी तुमसे क्रॉस क्वेश्चन भी नहीं करे, कभी तुम्हारे ऊपर किसी तरीके का डाउट नहीं किया, कभी तुमसे पूछने की कोशिश नहीं की कि तुम कहाँ थे, क्या कर रहे थे, किससे बात कर रहे थे, ठीक है। लेकिन तुमको हमेशा ही ना मेरी लाइफ के अंदर इंटरफेयर करने की जरूरत पड़ी है, तुमने हमेशा ही मेरी लाइफ में इंटरफेयर किया है, तुमने हमेशा जानने की कोशिश की है कि मैं कहाँ हूँ, किसके साथ हूँ, ठीक है। इतने सारे डाउट्स, ठीक है, जहां पर कनेक्शन होता है वहां डाउट्स नहीं होते, वहां विश्वास होता है। तुमने मेरे ऊपर कभी विश्वास किया, ठीक है, तुमने कभी मुझे जानने की कोशिश की, ठीक है, हमेशा तुमने मेरे ऊपर एलिगेशंस लगाए, तुमने हमेशा मेरे ऊपर शक किया। ये पर्सन आपको ये बोलना चाह रहे गाइस आज के दिन में। ओ, ओ। ये पर्सन ये भी कह रहे हैं कि मैं तो हमेशा एक हक में मान गया या मान गई, ठीक है, तुमने मेरे को एक हक दे दिया प्यार से, या फिर ये भी कह दिया कि you know कुछ कुछ भी बोल दिया या कुछ भी ऐसे कुछ भी आपने ऐसा जेस्चर कर दिया इस पर्सन की तरफ, ये ऐसा बोलना चाह रहे हैं कि मतलब छोटा मोटा भी अगर तुमने मेरी तरफ कुछ भी कर दिया तो मैं हमेशा मान गया या मान गई, लेकिन तुम्हें मनाने के लिए मैंने जाने कि क्या क्या नहीं किया, क्या क्या साबित करने की कोशिश नहीं की, उसके बाद भी मैं तुम्हें कभी साबित नहीं कर पाया कि मेरी फीलिंग्स तुम्हारे लिए जेन्युइन थी, जेन्युइन थी और <laughs> जेन्युइन थी। ओह माय गॉड, बहुत ज्यादा पेन और बहुत ज्यादा गुस्सा और बहुत ज्यादा एग्रेशन, बहुत ज्यादा चिड़चिड़ापन, ठीक है। ओके, यहाँ पर एक मैसेज और भी दे रहे हैं आपके पर्सन कि तुम्हारी वजह से मैं संभलना भूल गया या भूल गई, ठीक है, मैं अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से संभालना जानता था या जानती थी, लेकिन तुम्हारे वजह से मैं जिंदगी को संभाल नहीं पाया, ना अपनी जिंदगी को संभाल पा रहा हूँ, ना पा रही हूँ, ना किसी और की जिंदगी को संभाल पा रहा हूँ या पा रही हूँ, ठीक है। अ, मतलब जैसे मैंने अपनी लाइफ से अपना कंट्रोल खो दिया, ठीक है, मैंने इतना साबित किया, उसके बाद भी तुमने मुझे <clears throat> you know हमेशा ब्लेम ही किया, तुमने हमेशा मुझे गलत ही समझा है, ठीक है। इसलिए ये पर्सन ये बोल रहे हो कि मेरा ईश्वर जानता है और मैं जानता हूँ कि मैं कितना सही हूँ, ठीक है, मुझे तुम्हें साबित करने की कोई जरूरत नहीं है। <laughs> गाइज मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा किसकी एनर्जी निकल कर आई है यहाँ पे। ऐसी एनर्जी फील हो रही है गाइस जैसे ये पर्सन अपने आप को you know ईश्वर को साक्षी रख रहे हैं यहाँ पे कि मेरा ईश्वर जानता है कि मेरे लिए, मेरे मन में तुम्हारे लिए कितनी जेन्युइन फीलिंग्स थी, कितना जेन्युइन लव था, ठीक है, उनको पता है सब कुछ, मुझे तुम्हें साबित करने की जरूरत नहीं है।
यहाँ पर प्रोजेक्शन की एनर्जी मिली है गाइस, ठीक है, प्रोजेक्शन की एनर्जी है, वही मुझे कार्ड में जो दिख रहा है। इस पर्सन ने हो सकता है आपको ट्रिगर किया हो, ठीक है, लेकिन इस पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए जेन्युइन हो, क्योंकि प्रोजेक्शन की you know image नजर आई है जैसे मुझे, तो ये मैसेज दे रहा है कि इस पर्सन के अंदर आपने वो चीजें देखी जो you know trigger हुई हैं आपको, ठीक है, आपको इनको इन्होंने आपकी नेगेटिविटी दिखाने की कोशिश की है, ठीक है, लेकिन इस पर्सन की जो फीलिंग्स हैं वो आपके लिए जेन्युइन थी, ठीक है, जेन्युइन थी, इसलिए वो चिल्ला चिल्ला के पार्टनर बोल रहा है आपका कि मेरी फीलिंग्स हमेशा से तुम्हारे लिए जेन्युइन है, तुमने हमेशा मेरे ऊपर शक किया है। फिर हो सकता है कि आप बहुत इनसिक्योर हुए हैं इस पर्सन की हरकतों की वजह से, और आपने इस पर्सन को इनसिक्योरिटी की वजह से इस पर्सन को हमेशा से तराजू पर तोल दिया, ठीक है, हमेशा इनको आपने बोला कि साबित करो, प्रूफ करो, ये करो, वो करो, ठीक है, तो ये पर्सन हमेशा करते चले गए, या फिर इस चीज़ की वजह से काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स हुई हो सकती हैं, इस पर्सन को बहुत गुस्सा आया हो सकता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपने इस पर्सन को बहुत गलत सलत उल्टा सीधा कुछ भी बोला हो, इस पर्सन की रिस्पेक्ट ना की हो, तो ये पर्सन आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं कभी नहीं साबित कर सकता, लेकिन ईश्वर जानता है, ईश्वर साबित कर सकता है इस चीज़ को कि मेरी फीलिंग्स तुम्हारे लिए क्या हैं, ठीक है। जब इंसान को कोई नजर नहीं आता ना, तो सिर्फ उसे ईश्वर नजर आता है, उसे लगता है कि सिर्फ ईश्वर है या वक्त है जो साबित कर पाएगा कि मेरी फीलिंग्स तुम्हारे लिए क्या थी, ठीक है, और वक्त सबको मौका देता है। तो अगर आपके पर्सन की फीलिंग्स जेन्युइन हैं और इस इंसान ने आपको बहुत प्योरिटी के साथ चाहा है, तो इस व्यक्ति को भी एक मौका जरूर प्रकृति द्वारा मिलेगा साबित करने का कि वो आपको आपके लिए क्या कर सकता है, या आपको आपके लिए कितना दीवाना है या दीवानी है, और कितना आपको चाहता है या चाहती है, ठीक है। क्योंकि कई बार कनेक्शन मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण भी खराब हो जाते हैं। ये पर्सन चिल्ला चिल्ला के बाद बोल रहे हैं कि कनेक्शन सिर्फ तुम नहीं चला रहे थे, ताली सिर्फ तुम ही नहीं, एक हाथ से नहीं बजती, ताली दोनों हाथ से बजती है, ठीक है। अगर कनेक्शन में तुम थे तो हम भी थे। बहुत <laughs> नाराजगी मुझे यहाँ पर फील हो रही है गाइस, ठीक है। कार्ड से देखूंगी अब मैं। प्लीज गाइड कीजिए एंजल्स, आज के दिन में क्या ही एनर्जीज थी गाइस, प्लीज एंजल्स प्लीज बता दीजिए आज के दिन में क्या एनर्जीज थी मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की, मेरे व्यूअर्स को लेकर। Queen of Cups, Ten of Swords, Page of wands, knight of wands, queen of pentacles. Oh my god, oh my god, Hey, seven of swords, oh my god. जब भी ऐसी एनर्जी आती ना मेरे को बड़ा तकलीफ हो जाती है, ठीक है, कि ओ गॉड। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कपल है और एक तीसरा इंसान आ गया बीच में। पता है रीडिंग क्या बताने की कोशिश कर रही है कि इस इंसान के मन में आपको लेकर हमेशा से फीलिंग्स थी, ठीक है। ये मुझे एक मैसेज दे रहा है गाइस। मैंने अभी कुछ दिन पहले अपनी रीडिंग में बड़ा अच्छे से इसको एक्सप्लेन किया था कि कई बार आपके कनेक्शन में थर्ड पार्टी होती नहीं है, लेकिन आपका शंका करने की वजह से, शक करने की वजह से, बार बार इनसिक्योर होने की वजह से, बार बार डाउट करने की वजह से, कहाँ थे, किसके साथ थे, किससे बात कर रहे थे, आप थर्ड पार्टी को मैनिफेस्ट करते हो। आपको नहीं पता होता है कि आप एक डिवाइन कनेक्शन में हैं या फिर एक ऐसे कनेक्शन में हैं जो बिल्कुल डिवाइन है, जो बिल्कुल पास्ट लाइफ से कैरी फॉरवर्ड हो रहा है, जिसमें बहुत स्ट्रांग लव है। आप देखिए यहाँ पे जिसमें बहुत स्ट्रांग लव है, आपको नहीं पता होता है, लेकिन आप कनेक्शन को मैट्रिक्स लेवल पर चलाने की कोशिश करते हैं क्योंकि आप जानते नहीं है कि सोल कनेक्शन क्या है, सोल लव क्या है, डिवाइन लव क्या है, ठीक है। किसी की, किसी इंसान की you know शरीर से प्यार नहीं होता, उसकी आत्मा के साथ प्यार होता है। शायद ये सब चीज़ें आप जानते ना हो, तो आपने इस कनेक्शन में ये सारी चीज़ें की हो सकती हैं, ठीक है, क्योंकि आपका पार्टनर थोड़ा इमेच्योर तो है, पेज ऑफ वंस की एनर्जी दिखा रही है कि थोड़ी बहुत इमेच्योरिटी इस पर्सन ने दिखाई हो सकती है आपके साथ, लेकिन इस पर्सन की फीलिंग्स बहुत जेन्युइन है। जैसे तभी ये पर्सन कहीं ना कहीं रीडिंग में ये मैसेज दे रहे थे कि मैं और मेरा खुदा वही जानता है कि मेरे मन में तुम्हारे लिए क्या था, क्योंकि मैं तुम्हें साबित नहीं कर सकता तो मैं तो कोई साबित नहीं कर सकता। वो बहुत गुस्से में भी मुझे आपका पार्टनर नजर आ रहा था, ठीक है, लेकिन इस पर्सन के अंदर फीलिंग्स बहुत हैं, ठीक है। जैसे कोई अपनी फीलिंग्स का दावा ठोक रहा है कि है मेरे अंदर फीलिंग्स, मेरे अंदर है सब कुछ, ठीक है, तो मैं मानना है मानो, नहीं मानना है मत मानो, कभी मत मानो। <laughs> ये एनर्जी निकल कर आई है। माय गॉड, यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स आ गई हैं। यहाँ पर मतलब आपके कनेक्शन में कोई थर्ड पार्टी आ गई है और उस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को बुरी तरीके से हर्ट कर रखा है। उसका भी ब्लेम मुझे लगता है जैसे पर्सन देना चाहते हो कि कि तुमने कभी समझा मुझे, ऐसा हो सकता है गाइस। ये स्टोरी कुछ इस तरीके की बन रही है यहाँ पे कि आप दोनों के बीच में ईगो क्लैशेस हुए, ठीक है, आपको आपके पर्सन पर डाउट हुआ तो आपने इस पर्सन से थोड़ी बहुत दूरी बनाई, दूर दूरी बनाने की वजह से इस पर्सन को बहुत गुस्सा आया क्योंकि आप इस पर्सन पर डाउट कर रहे थे या फिर बार बार इनसे प्रूफ मांग रहे थे कि प्रूफ करो अपने लव को, प्रूफ करो, क्योंकि यहाँ पर कैंडल में दिखाई दिया था।
ठीक है। तो ये पर्सन एक समय फ्रस्ट्रेट हो गया इस चीज से और इनको ऐसा लगा कि बस बहुत हो गया, और क्योंकि ये भी सोल कनेक्शन नहीं जानते, आप भी नहीं जानते, इंसान का दिमाग है घल जाता है, जब घल गया तो फिर <laughs> इन्होंने थर्ड पार्टी इंट्रोड्यूस कर दी आपके कनेक्शन में, ठीक है, वो मैनिफेस्ट हो गई। अब वो मैनिफेस्ट हो गई तो आपके पर्सन की हालत टेन ऑफ सॉर्ट्स तक पहुंच गई जाके, यहां तक पहुंच गए आपके पार्टनर, ठीक है। क्योंकि आ, एक एक बड़ी अच्छी लाइन मेरे मन में आ रही, ठीक है, अकेला रहना उतना ज्यादा मुश्किल नहीं है जितना मुश्किल है किसी एक ऐसे व्यक्ति के साथ रहना जैसे तुम प्यार ही नहीं करते, जैसे तुम पसंद ही नहीं करते, ठीक है, पसंद छोड़ो, आप प्यार नहीं करते किसी व्यक्ति को और उसके साथ अगर आपको रहना पड़े तो वो ज्यादा मुश्किल है बजाय इसके कि आप किसी you know अकेले रहें, ठीक है ना। आप मुझसे अगर एग्री करते तो मुझे सब लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जितनी भी लोग रीडिंग देख रहे हैं, आप आपको क्या लगता है किसके साथ रहना ज्यादा इजी, अकेले रहना ज्यादा इजी है या फिर किसी ऐसे इंसान के साथ रहना ज्यादा इजी है जिसे आप प्यार तक नहीं करते, जिसके मन में आपको लेकर, जिसके लिए आपके मन में कोई फीलिंग्स ना हो। क्योंकि यहाँ क्वीन क्वीन ऑफ पेंटिकल्स और किंग ऑफ कप्स एक दूसरे को देखते भी नहीं है और इनका मुझे कोई मैच भी नजर नहीं आ रहा, क्योंकि इस व्यक्ति का मन तो किसी और के पास है, ठीक है। जब आपका मन किसी और के पास हो तो क्या आप किसी कनेक्शन में रह सकते हैं, ठीक है। एक अकेला व्यक्ति कम से कम उसे ये तो है कि मेरे पास कोई नहीं है तो अपन अपना जहां चाहे वहां टाइम इन्वेस्ट करेगा, लेकिन एक ऐसे व्यक्ति के साथ आप रह रहे जैसे आप चाहते भी नहीं, लेकिन उसके साथ फिर भी आपको रहना पड़ रहा है, उसकी सारी ख्वाहिशों को देखना पड़ रहा है और उसको संभालना पड़ रहा है, तो इंसान अपनी खुशियों को मार देता है विद टेन ऑफ सॉर्ट्स। ये आपके पर्सन की एनर्जी निकल कर आई है, तभी इस पर्सन को थोड़ा गुस्सा है, ठीक है, गुस्सा है या फिर क्या ही बोलूं मैं, चिड़चिड़ापन है, ठीक है, क्योंकि इनके मन तो मन में तो बसे थे आप, ठीक है, मन में बसाकर तेरी मूर्ति, ठीक है, तो आपकी मूर्ति इस पर्सन के मन में बसी हुई है, लेकिन इनकी जिंदगी में कोई और है। कई बार आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछते हो कि मैम थर्ड पार्टी के पास जाने के बाद आप कैसे कह सकते हो कि वो इंसान आ, आ, मेरे लिए फील करता है। बिल्कुल करता है, ठीक है। इंसान के मन में क्या है आप खुद ही से सोचिए ना, आपके मन में अगर कोई इंसान पहले से ऑलरेडी मौजूद है, अब आप किसी अच्छे कनेक्शन में चले भी जाएंगे तो क्या गारंटी है कि आप उस इंसान को वही जगह देंगे? बहुत मुश्किल है। और डिवाइन लव अगर है कहीं पर, अगर बिल्कुल Soulmate टाइप जोड़ी है या पास्ट लाइफ कनेक्शन है, तब तो ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है कि आप उसको एज इट इज फील कर पाएं, क्योंकि वो जो फीलिंग आपके मन में किसी और के लिए, अगर ऐसे ही लव कनेक्शन चल रहे होते तो लव का अस्तित्व ही ना होता, ठीक है, कि आप किसी को भी किसी की भी जगह उठा कर दे दें, ना ना ना, ऐसे ही इतनी शायरियां, इतने स्टेटस, इतना लोग लव लव ना करते कि कोई भी किसी को भी किसी की प्लेस दे, दे पा रहा होता, तो ये इजी नहीं होता है, ठीक है। अगर आप अकेले हैं तो ये मानिए कि आप इस पर्सन से ज्यादा सुखी हैं, ठीक है, आप इस पर्सन से ज्यादा सुखी हैं अगर आप अकेले हैं तो, क्योंकि ऐसे इंसान के साथ रह रही है जिनको ये पसंद भी नहीं करते। पसंद छोड़िए, अगर पसंद करते भी हैं तो मुझे लगता है प्यार नहीं करते, प्यार तो किसी और को करते हैं। कितना मुश्किल होगा इस व्यक्ति को कि प्यार किसी और से और रह किसी और ही के साथ रहे हैं। ये बड़ी मुश्किल एनर्जी है, ये किंग नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। ये भाग भाग के कहाँ जाना चाह रहे, अपनी क्वीन के पास जाना चाह रहे, ठीक है। इनको यहीं सुकून मिलता है, इनका सुकून यही है। ओ गॉड, यहाँ पे बहुत ज्यादा मतलब जैसे कहते हैं ना बचपना, वो बचपना यहाँ पर रीडिंग में साफ साफ नजर आ रहा है। जैसे दिखावे के लिए सारी चीज, दिखावे के लिए इसको इंट्रोड्यूस किया गया है, ठीक है, जस्ट शो ऑफ करने के लिए कि देखो तुमको बहुत शौक था थर्ड पार्टी का, हम ले आए थर्ड पार्टी, अब भुगतो। <laughs> कुछ ऐसी एनर्जी फील हो रही है, पता नहीं जिसके लिए भी रीडिंग निकल कर आई है, जिसकी भी एनर्जी है, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके जरूर बताइएगा, ठीक है। आप लोग कमेंट्स कर दिया करिए तो मुझे पता चल जाता है किसके लिए रीडिंग निकल कर आई है या किससे रेजोनेट कर रही है। और एज इट इज जैसा रीडिंग में आता है हम वैसा ही बोलते हैं, चाहे रिपीटेड हो मैसेजेस, चाहे आ, कुछ भी हो, <laughs> क्योंकि कुछ कल किसी ने लिखा था कि मैम आपके मैसेजेस रिपीट होते हैं, तो रिपीट होने का क्या मतलब है, हमको जो मैसेज मिलेगा हमको एज इट इज वैसा ही बोलना पड़ेगा, ठीक है, चाहे वो रिपीट होकर निकल कर आए, चाहे वो जैसे निकल कर आए, क्योंकि हम किसी एक इंसान को यहाँ हील नहीं करते, हम हजारों लोगों को एक साथ हील करते हैं और कुछ नए आते जाते हैं, पुराने निकलते जाते हैं, ठीक है। सो जो जैसा मिलेगा, जैसा सुनाई देगा, जैसा दिखाई देगा, एज इट इज आपको वैसा बता दिया जाएगा, ठीक है। देखते हैं हम alphabets. C A V D O X, six seven zero F P X G और एच। लेटर्स आए हैं six seven zero, six seven zero number है, F P X G H C A V D Q X, ये यहाँ पर लेटर्स निकल कर आए हैं, ठीक है, ओके। सो गाइज ये आपकी रीडिंग, आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आई है तो गाइज प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys.